फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे Ceiling Fan के कैसे कनेक्शन किए जाते हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखने वाले हैं स्टार्टिंग वाइंडिंग कौन सी होती है, रनिंग वाइंडिंग कौन सी होती है। उसके बाद हम देखेंगे कि इनमें से कॉमन वायर कौन सी होती है और कैसे कॉमन वायर बनाते हैं। और उसके बाद हम कैपेसिटर के कनेक्शन करके फाइनल इसको फाइनल करके छोड़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे कि इसके अंदर स्टार्टिंग वाइंडिंग कौन सी होती है और रनिंग वाइंडिंग कौन सी होती है। सबसे पहले हम थ्योरेटिकली देखते हैं तो इसके अंदर दो कॉइल होती है फ्रेंड्स, इस तरह से दो सिरे ये निकल जाते हैं और दो सिरे जो दूसरी वाइंडिंग होती है इसके बाहर बाहर लिपटे होते हैं और दो सिरे ये होते हैं। इस तरह से करके चार वायर बाहर निकल जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर भी चार वायर निकले हुए हैं, दो ब्लैक और दो रेड। तो इसके इसको हमने खोल लिया है फ्रेंड्स। आपको यहाँ पे इसके अंदर की जो वाइंडिंग होती है वो वाइंडिंग आपको दिखाएंगे, उसके बाद इसको फिट करके इसके कनेक्शन करना आपको सिखाएंगे। ये चार वायर का है। अगर आपको थ्री वायर वाला सिस्टम देखना है तो उसके लिए भी कमेंट कीजिएगा, हम वो थ्री वायर वाला भी आपके लिए इसी तरह से वीडियो बना देंगे। तो इसको ओपन करने के लिए हमने ये इसको इसके नट को बाहर निकाल लिया था। और अभी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने जैसे यहाँ पे डायग्राम बनाया था, ये आप देख सकते हैं डायग्राम बना रखा है, एक अंदर की वाइंडिंग है और एक बाहर की वाइंडिंग है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ये अंदर की वाइंडिंग है ये स्टार्टिंग वाइंडिंग है और जो बाहर की वाइंडिंग है ये रनिंग वाइंडिंग है फ्रेंड्स। और इसके जो दो दो टर्मिनल है ये यहाँ से आप देख सकते हैं दो दो टर्मिनल यहाँ से निकल के यहाँ पे आ गए और दो अंदर से यहाँ पे इस, इस तरह से देख सकते हैं यहाँ पे ये और एक यहाँ से, तो ये निकल के यहाँ पे आ गए हैं। तो इसकी वाइंडिंग हम आपने देख ली कि इसकी स्टार्टिंग वाइंडिंग और रनिंग वाइंडिंग कैसे होती है। तो ये फ्रेंड्स इस तरह से होल्ड होल्ड रहता है और ये इस तरह से रोटेट होता है, ठीक है। जो अंदर की वाइंडिंग वगैरह होती है ये तो इसका स्टेटर का काम करती है और बाहर का जो ये है सिरा हिस्सा है ये इसके रोटर का काम करता है और ये घूमता है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी इसके कनेक्शन करना सीख लेते हैं हम। यहाँ पे पहले इसको बिल्कुल टाइट कर लेते हैं, फिट कर लेते हैं। फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं हमने फैन को टाइट कर लिया, फिट कर लिया है। अभी करते हैं हम फैन के कनेक्शन। फैन के कनेक्शन करने के लिए हमें यहाँ पे एक कैपेसिटर लगाना होगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर है। लेकिन अभी हमें ये नहीं पता कि इसके अंदर स्टार्टिंग वाइंडिंग के कौन से वायर है और रनिंग वाइंडिंग के कौन से वायर है और इनमें से हम कॉमन कैसे बनाएंगे। अगर आपके पास इस तरह से दो कलर की वायर है, ब्लैक और रेड, तो उसमें से आप एक काम कीजिएगा, एक ब्लैक और एक रेड लेके इस तरह से कॉमन बना दीजिएगा। अगर आपको ये वायर अलग अलग कलर के मिलते हैं तो वहां पे आपको रेजिस्टेंस चेक करना पड़ेगा। जिस भी कॉइल का रेजिस्टेंस कम आता है, जैसे मान लेते हैं अभी ब्लैक टू ब्लैक हम चेक करते हैं तो इसका रेजिस्टेंस है वो यहाँ पे आप Multimeter के अंदर देख सकते हैं, 217, 216 के आसपास आता है। तो हम इसको लिख लेते हैं black to black, black to black 217 ohm. और अभी हम करते हैं रेड का, रेड के साथ करके देखेंगे तो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 270 के आसपास आया है रेड टू रेड 270। जिस वाइंडिंग का रेजिस्टेंस ज्यादा आया है वो वाइंडिंग रनिंग की वाइंडिंग है, जिसका कम आया है वो स्टार्टिंग की वाइंडिंग है। यानी कि ये जो अंदर की वाइंडिंग है वो स्टार्टिंग की है और बाहर की है वो रनिंग वाइंडिंग है। तो अभी हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसके यहाँ पे चार सिरे निकले हुए हैं वायर के, तो इसमें से हमें कनेक्शन कौन से के करने हैं, मतलब कैपेसिटर कहाँ पे जोड़ेंगे। तो इसमें से हम क्या करेंगे, एक ब्लैक और एक रेड को हम कॉमन बना देंगे इस तरह से। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने कॉमन बना दिया, दोनों को शॉर्ट कर दिया और अभी बच गया एक ब्लैक और रेड। इन दोनों का जो रेजिस्टेंस है वो दोनों को मिलाकर आना, आना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं चार सौ चौरासी, चार सौ तिरासी के आसपास रेजिस्टेंस इनका आ रहा है, यानी कि रेड और रेड टू ब्लैक 480 के आसपास ओम इसका रेजिस्टेंस आ रहा था। तो हमें जो कैपेसिटर यूज करना है फ्रेंड्स, कैपेसिटर को कनेक्शन करना है, वो हमें इन दोनों वायर के बीच में करना पड़ेगा। ठीक है, जो कैपेसिटर हमें लगाएंगे वो उन दो वाइंडिंग के बीच में करेंगे जिनके बीच में रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा आता है। ठीक है, तो हमारा फैन सीधा चलेगा। तो इसमें हमने कैपेसिटर को जोड़ दिया है और इनमें से अब हम फेज और न्यूट्रल सप्लाई जो हमारी इनकमिंग सप्लाई आएगी वो मैं बता देता हूं कहां पे जोड़नी है। एक जो रेड कलर की, जो कैपेसिटर के साथ रेड कलर की वायर है, जो कैपेसिटर के साथ रेड कलर की वायर है उसके साथ हम फेज, फेज सप्लाई जोड़ेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ये जो कॉमन वायर बना था रेड और ब्लैक का, उसके अंदर न्यूट्रल सप्लाई जोड़ देंगे। और जो ये दूसरा कैपेसिटर का वायर है ब्लैक वायर के साथ, इसके ऊपर हम टेप लगा के छोड़ देंगे, तो हमारा फैन ये सीधा चलना स्टार्ट हो जाएगा और कनेक्शन इसके कंप्लीट हो जाएंगे। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।